दुनिया भर में लोग हजारों सालों से बीयर पीते आ रहे हैं क्योंकि बीयर एक लोगप्रिय अलकोहलिक ड्रिंक है अधिकतर बीयर में 4-6% अलकोहल होता है हाला कि कई बीयर में अलकोहल की मात्रा इससे ज़्यादा भी हो सकती है अब तक स्टेडी में एक बात सामने आई है कि कम मात्रा में बीयर पीने से हल्द को कई फायदे हो सकते हैं अगर आप इसका ज़्यादा सेवन करेंगे तो सरीर के लिए बेहत खतरनाग भी साबित हो सकता है इसलिए आज के इस बीडियो में मैं आपको बीयर पीने से होने वाले फायदों के बारे में पताने जा रहा हूँ इससे पहले आपको बता दो कि हर साल अगस्त के पहले सुक्रवार को इंटरनेशनल बीयर डे मनाये जाता है साल 2007 में इसकी सुरुवात अमेरिका में हुई थी और धीरे देरे या दुनिया के कई देसों में सेलिबरेट किया जा रहा है और यदि आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा क्योंकि हमारे इस चैनल पर इसी तरगी वीडियो आती रती है तो बीयर के फायदों में सबसे पहले किडिनी स्टोन का जिकराता है अगर आपकी किडिनी में स्टोन है तो बहुत मुझी है कि रोजाना एक बीयर पीने से धीरे धीरे पेसाब के रास्ते निकल जाए फिनलैंड की राजदानी हेलसिंकी में 27,000 लोगों पर हुए रिसर्च में यह पता चला है कि रोजाना एक बीयर पीने से किडिनी में स्टेन होने का खतरा 40% तक कम हो जाता है वजा हिया है कि बीयर में पानी और सराब दोनों होती है जिससे पेसाब पतली होती है और बहाव तेज होता है इससे स्टोन बनने का खतरा भी कम हो जाता है दूसरा एक कद्धन करनुसार जो लोग मदूमे के रोगी होते हैं उन्हें हलकी मात्रा में बीयर से रक्त सरकरा को अच्छे से नियंतरित करने में मदद मिल सकती है यह मदूमे के विकास के जुखिम को कम करने में बहुत लबदायक होता है तीसरा स्ट्रोक तो समझते ही हैं दिमाग से जुड़ा मामला है आम तोर पर लोगों को स्ट्रोक तब पढ़ता है जब उनके दिमाग में खून का थक्का बन जाता है और दिमाग में खून और अक्सीजन का प्रवाह रोक दिता है जितने जादे थक्के होंगे हालत उतनी खराब होती जाएगी पर बीयर पीने से खून का संचार करने वाली दमनिया लचिली हो जाती है और खून का संचार तेज जाता है इससे खून का थक्का जमने के असंका बहुत ही कम हो जाती है चौथा आपने बिग्यापन में देखा होगा कि बीयर सेंपू के नाम पर कई प्रोडक्ट्स भी बिगते हैं बीयर को डेंडरफ खत्म करने का नैचरल उपाय माना जाता है बीयर में इस्ट और बिटामिन की भारी मात्रा पाय जाती है जो डेंडरफ रुकने में काफी मददगार साबित होती है बीयर वाले सेंपू से बाल दोने से डेंडरफ खम होगा और आपके बाल में साइन गाएगी पांचवा, बीयर में भरपूर मातरा में बिटामिन भी पाया जाता है इसमें फोलिक एसीड अधिक मातरा में होता है और या दिल के दोरे को रुकने में काफी मददगार साबित होता है चटवा, बीयर का सेवन करने से मस्तिक्स में डोपामाइन की मातरा बढ़ जाती है जिससे आपको मांसिक्स आंती मिलेगी और आपका तनाव मुक्त महसूस करेंगे अध्यनों के अनुसार दावा किया जाता है कि बीयर, पार्क्सिंग्स और अल्जाइमर जैसी नियूरो जेनेटिव बिमारियों से मस्तिक का रक्षा करता है साथवा, बीयर पिने से आखों की रोशनी भी तेज होती है वेस्टन ओरियंटो विस्विद्याले में एक अध्यन में दावा किया गया है कि यदि एक दिन में एक बीयर का सेवन किया जाए तो मोतिया बिन्द को विक्सित करने के जोकिम को कम किया जा सकता है बीयर में एंजाइम और एंटी ऑक्सिडेंट माइटो कॉंडराईल पाये जाते हैं जो छटी को रोक कर आँखों की रक्षा करने में मदद करते हैं आठवा यदि मध्यम मात्रा में बीयर का सेवर किया जाये तो बीयर हड्यों को मजबुती परदान करते हैं नौवा बीयर में एंटी ऑक्सिडेंट की परचुरता पाई जाती है या अन्य मादक प्वे पदार्थों की तुलना में पॉस्टिक होती है बीयर में प्रोटीन और बिटामिन भी अधिक होता है इसके साथ ही बीयर में केलसियम, फाइबर, आइरन और फासफेड भी पाया ज प्रोटीन